नमस्कार दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं आप अपने लेदर जैकेट को अपने घर पर किस तरह से साप कर सकते हो किस तरह से वास कर सकते हो लेदर जैकेट को साप करने के बहुत सारे तरीके हैं लेकिन मैं आपको सबसे आसान तरीका बताने वाला हूं तो वीडियो को अंतक देखना वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो चलो वीडियो सुरू करते हैं अपने लेदर जैकेट को अपने घर पर साप करने के लिए सबसे पहले आपको कोई छोटा सा बरतन ले लेना है जैसे कि ग्लास, बाउल और एनिटिंग इल्स अब इसमें थोड़ा सा पानी यानि वाटर डाल लेना है इसके बाद इसमें एक चमच डिटरजेंट पाउडर यानि आप जो नॉर्मल सर्प अपने घर पर यूज करते हो कपड़े साप करने के लिए उसे इसमें डाल लेना है अब इस सॉल्यूसन को अच्छे से मिक्स कर लेना है इसके बाद हमारा सॉल्यूसन अब पूरी तरह से तयार हो चुका है अब एक साप कॉटन का कपड़ा लेना है और उसे इस सॉल्यूसन में अच्छी तरह से डाल देना है इसके बाद इसे थोड़ा सा squeeze करना है यानि गार लेना है जिससे इसमें ज्यादा liquid नहीं बचेगा अब इस भींगे वे कपड़े को आपको अपने leather jacket पर धीरे धीरे और हलके से रगड़ कर साप करना है और इस process को 4-5 बार repeat करना है यानि फिर से इस cotton वाले कपड़े को इस solution में भींगोना है और अपने leather jacket पर हलके से रगड़ कर इसे साप कर लेना है इसके बाद last में इसी cotton वाले कपड़े को पानी से धो कर अपने leather jacket पर हलके से एक बार और रगड़ना है जिसे की जो भी detergent powder का remain आपके leather jacket पर है वो भी अच्छी तरह से साप हो जाता है फिर आपको अपने leather jacket को किसी अच्छे जगह पर hang कर देना है जिसे की आपका leather jacket अच्छी तरह से सूख जाए यानि dry clean हो जाए आप इस method के जरिए 5 से 10 minute के अंदर अपने किसी भी leather jacket के inside and outside को आसानी से और अच्छी तरह से साप कर सकते हो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो अगर आपको अभी भी कोई problem है इस topic के regarding तो मुझे comment section में बता देना या instagram पर मुझे follow करके dm कर देना मैं आपके प्रस्तों के उतर जरूर दोंगा So I hope this video is helpful for you Please do subscribe, thanks, peace out